तो कल एक बहुत ही बड़ा दिन, तीन मैच खेले जाएंगे ग्रुप टू में और अभी तक नहीं पता चल पाया कि भैया कौन सी दो टीमें कर रही हैं क्वालिफाई सेमीफाइनल के लिए। तो क्या कल पाकिस्तान जीत रही है या फिर साउथ अफ्रीका जीत रही है या फिर इंडिया जिम्बाब्वे में जिम्बाब्वे उलटफेर कर सकती है, क्या इंडिया का वो सपना तोड़ सकती है, क्या कुछ होगा कल इन तीन मैचों का रिजल्ट, इस पे करेंगे चर्चा। तो चर्चा करने के लिए जल्दी से वीडियो शुरू कर लेते हैं। Welcome back to my channel दोस्तों। दोस्तों जल्दी से बात करेंगे कल खेले जाने वाले तीन मैचों की, क्योंकि कल एक बहुत ही बड़ा दिन है अगर कहा जाए क्रिकेट फैंस के लिए, क्योंकि तीन मैच दोस्तों तुम्हें देखने को मिलेंगे एक ही दिन में और वो तीनों मैच ऐसा नहीं है कि एक तरफा है, तीनों ही मैच एक दूसरे से करते हैं कनेक्ट और जब ये तीन मैच निपटेंगे उसके बाद ही क्लियर हो पाएगा कि भैया कौन सी दो टीमें किस पोजीशन पे करेंगी खत्म और कौन जाएंगी सेमीफाइनल पे। तो दोस्तों सबसे पहले जो इस सूची में नाम आता है वो आता है साउथ अफ्रीका वर्सेस नीदरलैंड। जी हाँ, ये मैच दोस्तों खेला जाएगा सुबह साढ़े पांच बजे एडिलेड के इस बेहतरीन ग्राउंड में। और एडिलेड में दोस्तों अभी तक हमने जितने भी मैच देखे हैं उसमें आया है बिल्कुल ही मजा, क्योंकि एडिलेड की ये जो पिच है, और वैसे तो तुम्हें पता ही है कि ऑस्ट्रेलिया में जब भी मैच होते हैं तो बैट्समैन से ज्यादा मजा आता है बॉलर्स को, क्योंकि बॉलर्स की यहाँ पर हो जाती है थोड़ी सी मौज। जबरदस्त गेंदबाजी देखने को मिली है हमें अभी तक के एडिलेड के इस ग्राउंड में, और उम्मीद करेंगे कि बारिश का जो हल्का सा साया है वो बिल्कुल भी ना पड़े और कल हमें ये तीनों मैच अगर देखने को मिल जाते हैं तो बहुत ही ज्यादा आने वाला है मजा। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, तो तुम्हें चेंजेस बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे। हाँ, नीदरलैंड तो दोस्तों देखो एक तरफ से हो चुकी है बाहर, पर साउथ अफ्रीका भी अभी बनी हुई है और उसको मस्ट विन गेम है। अगर वो जीत जाते हैं, नेट रन रेट तो बहुत दूर की बात हो जाएगी, बस जीतते हैं तो क्वालिफाई कर जाएंगे। तो जीत साउथ अफ्रीका के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। टॉस दोस्तों यहाँ पर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो चुका है, क्योंकि जो भी टीम टॉस जीत रही है वो यही चाह रही है कि भैया टॉस जीतो और पहले स्कोर खड़ा कर दो, पहले बैटिंग करके स्कोर खड़ा कर दो और एक अच्छी गेंदबाजी करो और मैच जीत लो इजीली। तो दोस्तों पहले मैच में जो मुझे लगता है वो लगता है कि साउथ अफ्रीका कल जीतने वाली है। आप भी कमेंट करके जरूर बताना कि आपको क्या लगता है। वहीं दूसरा जो मैच है दोस्तों वो खेला जाएगा pakistan vs bangladesh, ये भी सेम ग्राउंड पे ही खेला जाना है। जी हाँ, एडिलेड का एक ग्राउंड है दोस्तों और इस मैच पे डबल हेडर होने वाले हैं। कल साउथ अफ्रीका के बाद खेला जाएगा ये दूसरा मैच, और इस मैच में भी बहुत ज्यादा उम्मीद है एक अपसेट होने की, क्योंकि बांग्लादेश ने जिस तरीके से अभी तक क्रिकेट खेला है, भलाई वो जीते नहीं है और वो होड़ से बाहर भी हो चुके हैं, पर एक अच्छा क्रिकेट देखने को मिला है उनकी तरफ से, तो कल एक अच्छी चुनौती वो दे सकते हैं पाकिस्तान को।
वहीं दोस्तों अगर हम इस मैच में प्लेइंग इलेवन की बात कर लें इन दोनों की, तो तुम्हें ज़्यादा चेंजेस बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेंगे। सेम टीम के साथ उतरेगी पाकिस्तान, क्योंकि पाकिस्तान के लिए भी दोस्तों ये मस्ट विन गेम है। तो जी हाँ, जिस तरीके से साउथ अफ्रीका के लिए मस्ट विन है वैसे ही पाकिस्तान के लिए भी मस्ट विन है। अगर पर पाकिस्तान के पास ये एडवांटेज है कि अगर साउथ अफ्रीका जीतती है तो उन्हें ये पता रहेगा कि भैया किस रन रेट के साथ अब जीतना है यहाँ से और क्या कैलकुलेशन अब करनी है और किस तरीके से जीतना है। वहीं दोस्तों ना सिर्फ साउथ अफ्रीका पे डिपेंड करेगी पाकिस्तान, वहीं डिपेंड करने वाली हो इंडिया पे भी। अगर इंडिया जीतती है तो फिर तो सबका सब चीज़ धरी की धरी रह जाएगी पाकिस्तान के लिए, चाहे वो जीत भी जाए तो भी। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं टॉस की, तो टॉस फिर से इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो भी टीम टॉस जीतेगी वो यही चाहेगी भैया चेस किया जाए और साउथ ऑस्ट्रेलिया के इस पिचों पे गेंदबाजी से दूसरी टीम को चकाया जाए। तो दोस्तों इस मैच में मुझे लगता है कि पाकिस्तान इजीली जीत जाएगी। आप भी कमेंट करके जरूर बताना आपको क्या लगता है दोस्तों। वहीं बात कर लेते हैं दिन के आखिरी और सबसे बड़े मैच की, जी हाँ, जो कि खेला जाएगा इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे। पर यह मैच एडिलेड में नहीं होगा दोस्तों, ये मैच खेला जाएगा सीधा एडिलेड से दो तीन घंटे दूर मेरे ख्याल से मेलबर्न में ये मैच खेला जाएगा। और मेलबर्न का ये जो ग्राउंड है दोस्तों बेहतरीन ग्राउंड है और उम्मीद है कि इंडिया कल यहाँ पे जीतेगी और यहीं पर वो फाइनल खेले, तो वो फाइनल तो जब खेले तब खेलेगी। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन की, तो प्लेइंग इलेवन तुम्हें यहाँ पर भी सेम ही दिखेगी, कोई भी चेंजेस तुम्हें देखने को नहीं मिलेंगे। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इंडिया की, तो इंडिया के लिए दोस्तों सबसे बड़ी सरदर्दी जो है वो ये है कि टॉप ऑर्डर जो है दोस्तों कभी कोई चल रहा है कभी कोई चल रहा है, कंसिस्टेंसी आपको देखने को नहीं मिली है अभी किसी भी प्लेयर में, विराट कोहली को अगर छोड़ दिया जाए तो। तो उम्मीद करेंगे बाकी प्लेयर्स भी कंसिस्टेंसी दिखाएं और के एल राहुल ने पिछले मैच में अच्छा अर्धशतक मारा था तो उम्मीद करेंगे कि उसको वो कंटिन्यू करेंगे। वहीं दोस्तों अगर हम बात कर लेते हैं इस मैच के निर्णय है दोस्तों, वो थोड़ा सा मुझे लगता है कल चौंका सकती है इंडिया को, क्योंकि जिम्बाब्वे ने पाकिस्तान को भी चौंकाया है। तो दोस्तों उम्मीद तो नहीं है कि वो इतना बड़ा उलटफेर कर देंगी, पर फिर भी एक मजा मजेदार मैच तुम्हें देखने को मिल सकता है, कांटेदार भी हो सकता है। वहीं दोस्तों बात कर लेते हैं इस मैच के रिजल्ट की, तो इंडिया जीत रही है और दोस्तों मुझे लगता है कि इस ग्रुप से इंडिया और साउथ अफ्रीका क्वालिफाई कर जाएंगे। पाकिस्तान भी मैच जीतेगी पर पाकिस्तान जीतने के साथ साथ ही बाहर हो जाएगी। वहीं दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली में, तब तक के लिए।